Hello Friends, Welcome to Knowledge Seekers guys तो Direct Second Year Engineering की जो Provisional Merit List है वो अफिशल वेबसाइट पे रिलीज हो चुकी है इस वीडियो मैं आपको बताऊँगा कि कैसे हमें अपनी जो अलटमेंट लिस्ट है वो चेक करना है उसके बाद वो आपको कौनसी कौनसी जो इंपोर्टन चीज है वो हमें चेक करना रहता है ताकि अगर कुछ गलत रहे तो हम अपना जो ग्रिवरेंस है वो जल्दी से सब्मिट कर पाए तो लिस्ट चेक करने के लिए आपको आजाने Official CET के वेबसाइट पे Link description में मिल रहे होगी यहापे आपको क्लिक कर लेना है Direct Second Year Engineering पे जैसी आप यहापे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा जो इंटरफेस है वो आपको देखने को मिल जाएगा यहापे काफी सारे जो options है वो मिल रहे होगे अगर आप login करते हो तो login करने के बाद भी आप अपने जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो देख पाऊगे तो आपको लिस्ट देखने के लिए क्लिक करना है View Diploma Provisional Candidate Merit Status पे जैसी आप क्लिक करोगे तो आपके सामने जो options है वो देखने को मिल जाएगे Application ID और Date of Birth का अगर आपने BSC से apply के होगे तो BSC View BSC Provisional Merit List पे क्लिक कर देना ठीक है क्लिक करते है आपके सामने कुछ ऐसा जो इंटरफेस है वो देखने को मिल जाएगा आपको यह आपके अपनी जो application ID है वो डाल देना है आपको फिर आपके Date of Birth डाल देना है और Continue पे कर लेना है एक क्लिक जैसे ही आप Continue पे क्लिक करोगे तो आपको अपनी जो Provisional Merit List है वो देखने को मिलेंगे जिसमें सबसे पहले तो आपको अपनी सारी जो डीटेल्स है वो चेक कर लेना है जैसे नाम, Category और भी बागी सारी चीज़े अगर आपने Minority के लिए Apply किया होगा तो यहाप आपको Yes देखने को मिल रहा होगा और बागी सारी चीज़े भी आपको यहाप देखने को मिल रहे होगी तो सारी जो चीज़े है वो अच्छे से चेक कर लेना फिर डीटेल्स डीप्लोमा डीटेल्स में आपको अपना जो कोर्स नेम है वो देखने को मिलेगा जिससे आपना जो डीप्लोमा है वो कम्प्लिट किया है जैसे यहाप पर Electrical Engineering है इस्टूडेंट का फिर यहाप आपको अपने जो मार्स है गाईस वो देखने को मिल रहे होगे यह जो मेरिट नमबर है गाईस यह थोड़े चेंज होने के चांसे सरहते है जब Final Merit List आएगी उसमें आपको थोड़ा बहुत जो चेंज है वो देखने को मिल सकता है बट इसके आज़ पाईस ही आपको अपना जो मेरिट नमबर है वो Final Merit List में भी देखने को मिल जाएगा ठीक है तो अब यह जो स्टूडेंट है गाईस इसके जो कैटिगरी है वो है SC और इसने Minority Quota के लिए अपलाई नहीं किया है गाई तो इसलिए आप यहां मेरिट नमबर है वो देखने को मिल रहे है एक है गई State Level General Merit Number जो के यहां पे 5274 और एक है गई यहां पे State Level Category General Merit Number जो के आप देख सकते हो 340 है यह इस Student का Category है अगर आपका OBC Category होगा तो आपको यहां पे OBC Category का जो आपको State Level General Merit Number है वो देखने क है तो यह सारे जो आपको Merit Number है वो देखने को मिल रहे होगा अगर आपने Minority से अपलाए कि होगा तो वो Merit Number आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा ठीक है यह सारे जो Merit Number है इसी से आपका जो Admission है जो फिर आगे जाके होता है ठीक है इसके अलावा जैसे मैंने आपको बला कि कौन सी चीज़ चेक करना है आपको था कि अगर आपको ग्रिवरेंस देना है तो देपाओ तो आपको अपने जो marks व bou गए यह जो check कर लेना है प्रस आपको अपनी जो details है वो भी check कर लेना है इसके अलवा अगर आपको पूरी जो merit लिस्ट है वो देखना है तो तो इसके लिए आपको क्या करना है आपको बस क्लिक कर लेना है व्यू डिप्लोमा प्लिजनल मेरिट लिस्ट अलकेा इस पर अगर आप क्लिक करोगी तो आपको अलके …… जो मेरिट नमबर है वह देखने को मिल जाएगा सब से पहले आपको यहापी religious minority type linguistic minority type और फिर यहापी आपको सारी जो चीज़ है वो देखने को मिलेंगी जैसे legend short form का full form क्या होता है वो आपको यहापी देखने को मिल जाएगी और पूरी जो merit list है वो आपको देखने को मिल जाएगी जिसमें आपको पता चलेगा कि first number पे कौन सा student है second number पे कौन सा student है और बाकी पूरा जो merit list है वो आपको यहापे देखने को मिल जाएगा ठीक है अगर आपको BSC का check करना है तो view BSC provisional merit list पे click कर लेना और आप सारी जो चीज़ है वो देख पाऊगे ठीक है तो ऐसे आपको आपनी सारी जो चीज़ है वो चेक कर लेना ह और जल्दी आपकी जो final जो merit list है वो लगने वाली है उसकी जो date है वो रहने वाली है 27 थारी को confirm आपको पता चल जाएगा कि आपका जो merit number है वो कितना रहने वाला है थोड़ा बहुत ही change होता है जादा जो change है वो नहीं होता है ठीक है तो ऐसे आपको अपनी जो provisional merit list है वो वीडियो informative लगा होगा अगर कोई भी question होता है तो आप ज़रू comment section में डाल दीजिए मैं ज़रू try करूँगा कि आपके सारी questions के answer कर दूँ और अगर आपने अब तक इस चानल को subscribe नहीं किया है तो subscribe करके bell icon ज़रू से रबात दीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो डालू तो